नमस्कार, आप देख रहे हैं CWB Hindi News. विक्रम संवत दो हज़ार सतहत्तर, शक संवत 1942 आज आश्विन मास के शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि, तदनुसार शुक्रवार 23 अक्टूबर 2020 हम अपने दर्शकों का CWB Hindi News पर स्वागत करते हैं। आज का विचार, उस इंसान का कोई मुकाबला नहीं कर सकता जिसके पास सब्र की ताकत है। हरियाणा विधानसभा के 5 नवंबर से होने वाले सत्र में अब हरियाणा कांग्रेस की ओर से केंद्र के कानूनों के खिलाफ प्राइवेट मेंबर बिल लाने का दावा ठोका जा रहा है। इस हादसे का दावा नेता विपक्ष और पूर्व सीएम रहे भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने कर दिया है। उन्होंने एक बयान में कहा है कि जिस तरह से दो दिन पहले पड़ोसी राज्य पंजाब के सीएम पंजाब विधानसभा के अंदर कृषि बिलों के खिलाफ कदम उठा चुके हैं, साथ ही तीन बिल लाए हैं। इसके साथ ही एमएसपी से कम पर खरीद करने पर छह माह की सजा दिए जाने का प्रावधान रखा गया है। इसी तरह से हरियाणा कांग्रेस विधानसभा में एमएसपी से कम खरीद पर सजा के प्रावधान वाला प्राइवेट मेंबर बिल लाएगी। जननायक जनता पार्टी यानी जेजेपी के दो विधायक समेत पार्टी के सभी पाँच नेताओं ने चेयरमैन पद पर अपना कार्यभार संभाल लिया है। वीरवार को प्रदेश के उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने जेजेपी के चेयरमैनों को कार्यभार ग्रहण करवाया और उन्हें शुभकामनाएँ दी। इस मौके पर पार्टी के गुहला से विधायक ईश्वर सिंह, जुलाना से विधायक अमरजीत ढांडा, पार्टी के प्रदेश कार्यालय सचिव रणधीर सिंह आदि कई नेता व अधिकारी मौजूद रहे। डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला की मौजूदगी में सबसे पहले पंचकुला स्थित कार्यालय में हाउसिंग बोर्ड के चेयरमैन व पार्टी के पूर्व विधायक राजदीप फोगाट ने अपना कार्यभार संभाला। इसके बाद डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला ने शाहबाद से पार्टी के विधायक रामकर्ण काला को शुगरफेड के चेयरमैन पद का कार्यभार ग्रहण कराया। भिवानी जिले के पुर गाँव में ग्रामीणों और सर्व कल्याण मंच सामाजिक संस्था द्वारा एक अनूठी मुहिम चलाई है, जिसमें गाँव के सभी घरों के सामने बेटियों के नाम से नेम प्लेट लगाई जाएगी और पूरा गाँव बेटियों के नाम से जाना जाएगा। वैसे तो यह मुहिम 8 मार्च से भवानीखेड़ा हलके के विधायक विशंबर वाल्मीकि के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर शुरू की गई थी, लेकिन कोरोना के चलते इस मुहिम पर विराम लग गया था, जिसके बाद बुधवार को फिर से इस मुहिम को शुरू किया गया। हरियाणा पंजाब में चल रहे किसान आंदोलन का व्यापक असर अब ट्रेनों के संचालन पर भी देखने को मिलने लगा है। ऐसा इसलिए क्योंकि करीब 200 दिन से बंद पूजा सुपरफास्ट एक्सप्रेस के शुरू होने की घोषणा के बाद यह ट्रेन एक दिन भी संचालित नहीं हो सकी है और अब इस ट्रेन को किसान आंदोलन के चलते 5 नवंबर तक के लिए रद्द कर दिया गया है। कॉलेजों में यूजी कोर्स के लिए दाखिला प्रक्रिया काफ़ी उलझ गई है। पहली और दूसरी मेरिट सूची के बाद भी सरकारी व एडेड कॉलेजों में आधे से ज़्यादा सीटें खाली पड़ी हैं। आवेदकों को भी ऑनलाइन प्रक्रिया समझ नहीं आ रही है, इसलिए वह भी परेशान है। ऐसे में विद्यार्थियों की परेशानी को समझते हुए उच्चतर शिक्षा निदेशालय ने अब फैसला बदल लिया है। कॉलेजों में अट्ठाईस अक्टूबर से दो नवंबर तक ओपन मेरिट की पहली फिजिकल काउंसलिंग चलेगी। अगर सीटें बच जाती हैं तो कॉलेज प्रशासन की अपील पर तीन नवंबर से फ्रेश रजिस्ट्रेशन के लिए दोबारा से पोर्टल को खोला जाएगा।
बंगाल का सबसे बड़ा उत्सव दुर्गा पूजा गुरुवार से शुरू हो गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कोलकाता में हुए कार्यक्रम में दिल्ली से वर्चुअली जुड़े और बंगाल के लोगों को दुर्गा पूजा की शुभकामनाएं दी। लेकिन भाजपा ने इंतजाम शायद अगले साल बंगाल में होने वाले विधानसभा चुनाव को देखते हुए किए थे। मोदी का संबोधन दिखाने के लिए भाजपा ने बंगाल के सभी दो सौ चौरानवे विधानसभा इलाकों के अठहत्तर हजार बूथों पर टीवी स्क्रीन लगाए थे। मोदी ने भी बांग्ला में भाषण शुरू किया, वहां के महापुरुषों और आम लोगों की भी जमकर तारीफ की। तेईस मिनट के भाषण में प्रधानमंत्री ने कहा, पश्चिम बंगाल में भक्ति की शक्ति ऐसी है कि मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं दिल्ली में नहीं बल्कि बंगाल में हूँ। जब आस्था अपरंपार हो तो स्थान, स्थिति व परिस्थिति से आगे बढ़कर पूरा देश बंगाल में हो जाता है। ऐसी कोई जगह नहीं जहां मां दुर्गा की झलक न दिखे। भारत में बना आईएनएस कवरत्ती गुरुवार को नौसेना के बेड़े में शामिल हो गया है। सेना प्रमुख एम एम नरवणे ने विशाखापट्टनम नेवल डॉकयार्ड में इसे प्रोजेक्ट 28 कमरोटा क्लास के तहत कमीशन किया। भारत में तैयार INS Kavaratti anti submarine warfare यानी एएसडब्ल्यू और दुश्मन के रडार की पकड़ में नहीं आने वाली स्टील्थ तकनीक से लैस है। यह लंबी दूरी वाले ऑपरेशन में मददगार होगा। भारत ने गुरुवार को सुरक्षा के क्षेत्र में एक और उपलब्धि हासिल की। Anti tank guided missile Nag का अंतिम परीक्षण गुरुवार सुबह राजस्थान के पोखरण फायरिंग रेंज में हुआ। वारहेड के साथ हुआ फाइनल ट्रायल सफल रहा। अब यह स्वदेशी मिसाइल सेना में शामिल होने के लिए तैयार है। सर्वर से डेटा चोरी होने के बाद दवा कंपनी डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरीज ने दुनिया भर में अपने प्लांट बंद कर दिए हैं। डॉक्टर रेड्डीज के अमेरिका, ब्रिटेन, ब्राजील, रूस और भारत में ड्रग प्लांट मौजूद हैं। दवा कंपनी को कुछ दिन पहले ही रूसी कोरोना वैक्सीन के ट्रायल को मंजूरी मिली थी। Drugs controller general of India यानी डीजीसीआई ने डॉक्टर रेड्डीज को देश भर में रूसी वैक्सीन स्पुतनिक वी के दूसरे और तीसरे फेज के ट्रायल की इजाजत दी थी। गुरुवार को गुजरात के सौराष्ट्र कच्छ इलाके में छह घंटे में भूकंप के 10 झटके महसूस किए गए। पोरबंदर के पास सात, जामनगर के लालपुर में दो और कच्छ में भूकंप का एक झटका आया, जिससे इन इलाकों में डर फैल गया। हालांकि इन झटकों से किसी तरह के नुकसान की खबर नहीं है। भूकंप का केंद्र जामनगर से 28 किलोमीटर दूर दक्षिण पूर्व में था। पोरबंदर में मंगलवार रात बारह बजकर उन्नीस मिनट पर बारह चौंतीस, एक छब्बीस, दो तेरह, दो चौवन, दो उनसठ और फिर सुबह छह बजकर इक्कीस मिनट पर भूकंप के आठ झटके महसूस किए गए। दिवाली से पहले केंद्र सरकार करोड़ों लोगों को तोहफा दे सकती है। खबर है कि अब लोन मोरेटोरियम लेने वाले लोगों पर ब्याज पर ब्याज नहीं देना होगा। केंद्र सरकार के कैबिनेट ने इस तरह का फैसला ले लिया है। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट में दो नवंबर को सुनवाई होनी है। माना जा रहा है कि सरकार इसी तरह की अपनी राय कोर्ट में रखेगी। सूत्रों के मुताबिक केंद्रीय मंत्रिमंडल ने ब्याज से ब्याज माफी पर मुहर लगा दी है, यानी इसे हरी झंडी मिल चुकी है। बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने पिछली सुनवाई में कहा था कि आम आदमी की दिवाली कैसी होगी यह सरकार के हाथ में है। कोर्ट ने सरकार को यह भी कहा था कि वह सर्कुलर जारी करने के मामले में देरी न करे और इसे जल्दी जारी करे।
20 साल पहले की बात है जब कई लोगों ने कंप्यूटर के वेब ब्राउज़र पर गूगल डॉट कॉम पहली बार टाइप किया होगा। पेज लोड होने के बाद स्क्रीन पर एक सर्च बार और बटन आता था। यहाँ जो सर्च करना होता उसे टाइप करके सर्च बटन पर क्लिक कर देते, फिर नीचे की तरफ उसमें जुड़े रिजल्ट्स के कई लिंक आ जाते थे। इनमें वो लिंक भी होते थे जिनकी हमें ज़रूरत होती थी। गूगल का ये वो दौर था जब उसे अल्टाविस्टा, याहू और लाइकोस जैसे सर्च इंजन के साथ मुकाबला करना पड़ा था। ये कहना भी गलत नहीं होगा कि तब गूगल अपनी पहचान बनाने की कोशिश में था। हालांकि गूगल तेज और सटीक सर्चिंग के दम पर लगातार आगे बढ़ता गया। अब 20 साल बाद कहानी पूरी तरह से बदल चुकी है। सर्च इंजन का ताज तो गूगल के सिर पर आ ही गया है, लेकिन अब इसे इस्तेमाल करने वाले ज़्यादातर लोग भी उसके कंट्रोल में हैं। ये बात इसलिए कही जा रही है क्योंकि गूगल की टेक्नोलॉजी ने आम इंसान की लाइफ को पूरी तरह से बदल दिया है। वो सिर्फ एक जीमेल अकाउंट से आपकी पसंद नापसंद, सोने उठने, खाने पीने, यहाँ तक कि आपके खर्च से जुड़ी लगभग सभी बातें जानता है। सेंसेक्स 148 और निफ्टी 41 अंक नीचे बंद। बैंकिंग और ऑटो शेयरों में रही बिकवाली। हीरो मोटोकॉर्प का शेयर तीन परसेंट फिसला। सोने की कीमतें दो सौ ग्यारह रुपये गिरकर इक्यावन हज़ार एक सौ बाईस रुपये प्रति दस ग्राम तक पहुंची, तो वहीं चांदी पाँच सौ दस रुपये गिरकर तिरसठ हज़ार एक सौ उन्नीस रुपये प्रति किलोग्राम हुई। वीवो ने हाल ही में नए वीवो वी ट्वेंटी स्मार्टफोन को लॉन्च किया है। कंपनी ने खास तौर पर ऐसे लोगों के लिए डिजाइन किया है जो स्मार्टफोन से ही व्लॉगिंग या प्रोफेशनल और मैक्रो फोटोग्राफी करना पसंद करते हैं। साथ ही वीवो ने इसकी कीमत भी कुछ इस तरह से रखी है ताकि यह ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अपनी ओर आकर्षित कर सके। कंपनी ने इसके दो वेरिएंट लॉन्च किए हैं। बेस वेरिएंट में आठ जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी का स्टोरेज मिलेगा और इसकी कीमत चौबीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये है। टॉप वेरिएंट में आठ जी बी रैम और दो सौ छप्पन जी बी स्टोरेज मिलेगा और इसकी कीमत सत्ताईस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये रखी गई है। यह सनसेट मेलोडी, मूनलाइट सोनाटा और मिडनाइट कलर में उपलब्ध है। आधार कार्ड जारी करने वाली और इससे जुड़ी सर्विसेज देखने वाली अथॉरिटी यूआईडीएआई ने स्पष्ट किया है कि तीनों फॉर्मेट वाले आधार कार्ड मान्य हैं। यूआईडीएआई के अनुसार सामान्य आधार कार्ड हो या फिर पीवीसी कार्ड, सभी मान्य होंगे। नागरिकों को आधार कार्ड के एक फॉर्मेट को दूसरे से बदलने की जरूरत नहीं है। आधार कार्ड इस वक्त तीन फॉर्मेट यानी आधार लेटर, ई आधार और पीवीसी कार्ड में उपलब्ध है। पीवीसी कार्ड को हाल ही में लॉन्च किया गया है। यूआईडीएआई के अनुसार आधार कार्ड अपने तीनों फॉर्मेट में मान्य है। नागरिक अपनी सुविधा अनुसार आधार के फॉर्मेट का चुनाव कर सकते हैं। इसलिए ऐसी किसी अफवाह पर ध्यान न दें कि पीवीसी कार्ड या आधार कार्ड के बाकी दो फॉर्मेट से ज़्यादा वैलिड है या फिर ई आधार मान्य नहीं है। Central board of secondary education यानी सीबीएसई की दसवीं व बारहवीं में पचास फीसदी सिलेबस कम नहीं किया जाएगा। सिलेबस को पचास फीसदी कम करने को लेकर बोर्ड की ओर से अभी तक कोई फैसला नहीं किया गया है। फिलहाल बोर्ड ने सभी स्कूलों में सिलेबस को लेकर राय मांगी गई है। इससे पहले सीबीएसई ने लॉकडाउन में बच्चों की पढ़ाई के नुकसान को देखते हुए जुलाई में सीबीएसई ने पाठ्यक्रम में तीस फीसदी की कटौती करने की घोषणा की थी। बोर्ड ने दसवीं व बारहवीं की बोर्ड परीक्षाओं के लिए बचे हुए सत्तर फीसदी पाठ्यक्रम के साथ सैंपल क्वेश्चन पेपर भी जारी किया है। स्टूडेंट सीबीएसई की official website C B S E academic dot N I C dot in के जरिए दसवीं व बारहवीं के सभी विषयों के सैंपल क्वेश्चन पेपर डाउनलोड कर सकते हैं।
National council for teacher education यानी एनसीटीई ने सीटेट और टेट सर्टिफिकेट की वैलिडिटी को बढ़ाकर आजीवन करने का फैसला किया है। इससे पहले सीटेट और टेट परीक्षा का सर्टिफिकेट सात साल तक वैलिड होता था, लेकिन अब इसकी वैधता को बढ़ाकर लाइफ टाइम कर दिया गया है। उनतीस सितंबर को आयोजित एनसीटीई की पचासवीं बैठक के दौरान लिए गए इस फैसले के बारे में हाल ही में जानकारी दी गई है। हालांकि सीबीएसई ने अभी तक सीटेट सर्टिफिकेट की वैधता में विस्तार पर कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी नहीं किया है। एनसीटीई के आधिकारिक निर्देशों के बाद सीबीएसई अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर इस बारे में अपडेट जारी कर सकता है। कैंडिडेट्स ध्यान दें कि टेट या सीटेट सर्टिफिकेट की वैधता का विस्तार तुरंत प्रभाव से लागू नहीं है। एनसीटीई की ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन के बाद संबंधित राज्य और बोर्ड इस फैसले के इम्प्लीमेंटेशन को लेकर दिशा निर्देश जारी करेंगे। अगर आप लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी ले रहे हैं तो यह आपकी जिम्मेदारी है कि आप बीमा कंपनी को अपनी बीमारी से जुड़ी सभी और सही जानकारियां दें। ऐसा न करने पर बीमा कंपनी की ओर से दावा खारिज किया जा सकता है। ऐसा ही एक मामले में सुप्रीम कोर्ट ने गुरुवार को एक अहम फैसला सुनाया। Justice D Y Chandrachud, Indu Malhotra और इंदिरा बनर्जी की पीठ ने कहा कि बीमा का अनुबंध भरोसे पर आधारित होता है। कोई व्यक्ति जीवन बीमा लेना चाहता है तो उसका यह दायित्व है कि वह सभी तथ्यों का खुलासा करे ताकि बीमा कंपनी सभी जोखिमों पर विचार कर सके। आईपीएल के तेरहवें सीजन के चालीसवें मैच में सनराइजर्स हैदराबाद ने राजस्थान रॉयल्स को आठ विकेट से हरा दिया। दुबई में खेले गए मैच में टॉस हारकर बल्लेबाजी करते हुए राजस्थान ने 155 रन का टारगेट दिया। जवाब में हैदराबाद ने 18.1 ओवर में दो विकेट पर एक सौ छप्पन रन बनाकर मैच अपने नाम कर लिया। और अब बात आज के इतिहास की। प्रसिद्ध कवि तुलसीदास का निधन 23 अक्टूबर 1623 को हुआ। राजस्थान के पूर्व मुख्यमंत्री व भारत के उपराष्ट्रपति भैरव सिंह शेखावत का जन्म 23 अक्टूबर 1923 में हुआ। एक भारतीय उद्योगपति, समाजसेवी और भारत के सबसे बड़ी टेलीकॉम कंपनी एयरटेल के चेयरमैन सुनील मित्तल का जन्म 23 अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन में हुआ। नासा के मार्स ओडिसी अंतरिक्ष यान ने 23 अक्टूबर 2001 में मंगल ग्रह की परिक्रमा शुरू की। और अंत में लोकप्रिय संगीतकार, गायक और संस्कृतिकर्मी भूपेन हजारिका का लंबी बीमारी के बाद 23 अक्टूबर 2011 में निधन हो गया।